Hello and welcome to letscrackit. मेरा नाम है abhishek और हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपनी series POLITICAL HISTORY OF UTTARAKHAND की, जिसमें अभी तक हमने कुनिंद जनपद तक हम पढ़ रहे थे। कुनिंद जनपद में हमने ये पढ़ लिया था कि जो आचार्य द्रोण हैं, ये इन्होंने अपना जो चाइल्डहुड है अपने फादर के आश्रम में बिताया और गंगा द्वार जो है हरिद्वार का नाम है, पुराना नाम है। तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया था, इसके आगे हमें आज पढ़ना है। स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि हमारा टेलीग्राम फ्री चैनल है, फ्री चैनल है वो टेलीग्राम पे, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा और सारे अपडेट्स जो हैं आपको वहाँ पे मिलते रहेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब वो क्या कह रहा है कि यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। तो गुरु द्रोण ने इस्टेब्लिश किया था अपना आश्रम द्रोण सागर में नियर काशीपुर इन uttarakhand. उसके बाद यानी काशीपुर में गुरु द्रोण का जो है द्रोण सागर, यानी कि वहाँ पे उनका आश्रम है। जो एपिक वॉर हुई, एपिक वॉर का मतलब है जो महाभारत है, एपिक वॉर का महाभारत को एपिक वॉर कहा जाता है। तो जो सुबाहु हैं, सुबाहु कौन थे? ये कुनिंद किंग थे। कुनिंद जो जन, जो डायनेस्टी थी उसके किंग थे uttarakhand के, और ये पांडव की साइड से लड़े थे। कुनिंद किंग हैं एक और अमोघभूति, जो हंड्रेड से सिक्सटी बी सी तक यानी चालीस साल इन्होंने रहे हैं। इन्होंने परफॉर्म किया था एक अश्वमेध सेक्रीफाइस, यानी अश्वमेध यज्ञ किया था, जिसमें अश्व, अश्व का मतलब होता है घोड़ा यानी कि हॉर्स, उसको सेक्रीफाइस किया जाता था to commemorate his victory over Apollodotus. ये जो है ग्रैंडसन है किंग मिनिंदर के। किंग मिनिंदर कौन थे? ये एक इंडो ग्रीक किंग थे जिन्होंने इंडिया पे कुछ टाइम तक रूल किया था। फिर कॉइन्स पे जो इन्होंने कॉइन्स चलाए थे उस टाइम पे कुनिंद में, कुनिंद डायनेस्टी में, कुनिंद जनपद में जो कॉइन्स चले थे उन पे महाराजसा, कुनिंदसा, अमोघभूतिसा ऐसे करके लिखा हुआ था। अमोघभूति जो रूलर थे उन्होंने इस तरह से अपने कॉइन्स छपवाए थे। फिर कहते हैं कि जो न्यूमिस्मेटिक एविडेंसेस हैं वो डिस्कवर्ड किए गए हैं कहाँ पे? गरुड़ में, जो अल्मोड़ा में है, लैंसडाउन, अभी अल्मोड़ा में ना होके बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट में हो गया, जब से बागेश्वर बना है तब से बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट में आ गया गरुड़, काशीपुर, पुरोला, ऋषिकेश, इन सब जगह पे न्यूमिस्मेटिक एविडेंसेस। न्यूमिस्मेटिक का क्या मतलब होता है? न्यूमिस्मेटिक का मतलब होता है the study, the art of study coins, है ना, यानी कि उस टाइम पे कॉइन्स किस तरह के हुआ करते थे। जो लोग इनकी स्टडीज़ करते हैं या कॉइन्स को कलेक्ट करते हैं उनको न्यूमिस्मेटिक्स कहा जाता है। आगे चलें तो गोल्ड कॉइन डिस्कवर किए गए हैं मुनि की रेती में, यानी कि मुनि की रेती एक जगह का नाम है ऋषिकेश में। तो वहाँ पे जो कुनिंद किंग थे हुविस्का, उनके द्वारा बनाए गए, उनके द्वारा जो उन्होंने अपने काल में चलाए होंगे गोल्ड कॉइन्स, वो डिस्कवर किए गए हैं। Kunindas was the first ruling dynasty of the central Himalayan region. तो सेंट्रल हिमालयन रीजन की, यानी कि uttarakhand वाला जो रीजन है सेंट्रल हिमालयन रीजन, यहाँ की जो पहली रूलिंग डायनेस्टी थी वो कुनिंदास थे। और जो किंग अमोघभूति थे वो पहले कुनिंद रूलर थे who issued coins of gold, silver and copper. तो गोल्ड के, सिल्वर के, कॉपर के कॉइन्स जो सबसे पहली बार जिसने इशू किए थे वो किंग अमोघभूति थे। तो ये बिल्कुल फैक्चुअल सवाल इसमें से निकल के आएंगे आपके लिए एग्जाम में, चाहे वो ukSSSC का एग्जाम हो जैसे वीडियो वीपीडीओ का, और चाहे ukpsc का एग्जाम हो जैसे कि lowerpcs का एग्जाम भी आने वाला है अभी, और upperpcs का। Amoghbhuti is considered to have carved out a kingdom on the ruins of the Indo Greek empire, यानी वही जो किंग मिनिंदर के जो ग्रैंडसन थे अपोलोडोटस जिनको उन्होंने हराया था about the end of the first century B C. Kuninda kingdom had within its domain parts of Himachal Pradesh. तो क्या क्या है? पार्ट्स ऑफ हिमाचल प्रदेश, यानी कुनिंद जो किंगडम था उसके अंदर क्या क्या थे? हिमाचल प्रदेश का कुछ हिस्सा था, कुरु जंगल, कुरु जंगल यानी कि अम्बाला सहारनपुर, यानी कि जो कुरुक्षेत्र के आसपास का एरिया है अम्बाला सहारनपुर, वहाँ वाला जो एरिया था वो उसके अंदर था। उत्तर पांचाल, उत्तर पांचाल में बिजनौर, गढ़वाल और कुमाऊँ का रीजन इसके अंदर आता था। But the discovery of the coins of his successors, यानी कि अमोघ भूति के जो सक्सेसर्स हुए उनमें जो कॉइन्स मिलते हैं जैसे कि शिवदत्त, शिवपलिता, हरदत्त, छत्रेश्वर भानु और Ravana, indicates that in the later period the Kuninda kingdom was confined to Kumaon and Garhwal regions only. देखिए पहले अमोघ भूति के टाइम पे कुनिंद किंगडम बहुत बड़ा हुआ करता था, वो हिमाचल प्रदेश को भी टच करता था, कुरु जंगल यानी कि अम्बाला सहारनपुर में भी था। लेकिन धीरे धीरे बाद में जैसे जैसे किंगडम में सक्सेसर्स आते रहे, एक के बाद एक राजा आते रहे, तो किंगडम का जो साइज़ था वो धीरे धीरे छोटा होता रहा। ये फैक्चुअल बात है। और आपको आपने अगर पढ़ा भी हो, मुगल के बारे में पढ़ा हो, चाहे किसी भी रूल, रूलिंग डायनेस्टी के बारे में पढ़ा हो, तो एक टाइम ऐसा आता है जिस टाइम पे वो सबसे अपने प्रचम पे होती है, सबसे ज़्यादा एरिया में फैली हुई होती है, और फिर धीरे धीरे उसका एरिया घटने लगता है। तो ये सभी के साथ है। Next is Paurava Varman rulers. तो जो पौरव वर्मा रूलर्स थे ये कुनिंदास के बाद आए थे। तो कुनिंदास वर सब्जुगेटेड, सब्जुगेटेड मतलब इनको हरा दिया गया या इनको दबा दिया गया by the Kushan king Kanishka, Kanishka के द्वारा। फिर Kunindas rule till six century, six century तक इन्होंने राज किया। Then a new powerful dynasty Paurava Varman came to power. Pauravas were the rulers of the territory between the river Alaknanda and Karnali. तो ये दो रिवर्स थे, इनके बीच में पौरव्स जो थे वो रूल करते थे। After the decline of the Kunindas in the third and fourth centuries, जब तीसरी और चौथी शताब्दी में कुनिंदास का डिक्लाइन होना धीरे धीरे शुरू हो गया, तो क्या हुआ, दो पार्ट्स बन गए किंगडम के। एक तो जो साउथ वेस्टर्न पार्ट था, जो साउथ वेस्टर्न पार्ट था किंगडम का, वो तो पौरव वर्मन रूलर थे प्रवर्तका राज्य ब्रह्मपुर के, उनके अंडर में आ गया। यानी कि south western part of kingdom come under the Paurava Varman rulers, या उनको पर्वतकारा राज्य भी कहते थे, यानी कि पर्वत, क्योंकि यहाँ पे हिली माउंटेन एरिया था, राज्य ऑफ ब्रह्मपुर। और जो साउथ ईस्टर्न पार्ट था किंगडम का, वो मित्र रूलर्स थे गोविसान। गोविसान जो है वो पुराना नाम है काशीपुर का, जो कि उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो वो वहाँ पे उसके मित्र रूलर्स के अंदर में आ गया वो kingdom. These kingdoms were visited by Chinese traveller Hiuen Tsang. तो ह्यून सांग जो कनिष्क के टाइम पे आए थे, उन्होंने यहाँ पे इसको विजिट किया था। इन्होंने इसका नाम भी बताया था, वो भी अभी आगे आएगा कि इन्होंने इसको क्या कहा था। The first copper plate grant in the Paurava dynasty was issued in the fifth regnal year of Brahmabhattaraka Mahadhiraj Dyutivarman. वो महाधिराज, थोड़े बहुत अजीब से नाम है, हो सकता है मेरे प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम हो। तो पहले कॉपर प्लेट के जो ग्रांट दिए गए, यानी इंस्क्रिप्शन मिली पौरव डायनेस्टी के, वो जब पाँचवा साल रेन का चल रहा था, रेन का मतलब होता है जब आप कभी रूल कर रहे होते हैं तो उसको रेगनल ईयर कहते हैं।
जब पांचवा रेगनल ईयर चल रहा था किसका, परम भद्रा का महाधार, महाधिराज द्युतिवर्मन। तो द्युतिवर्मन जो थे ये रूलर थे, तो इनके पांचवा जब साल चल रहा था रूलिंग का, उस टाइम पे कॉपर प्लेट का ग्रांट आया था पौरव डायनेस्टी में। The legend on seal attach to this plate indicates that he was the son of Agnivarman. तो ये बताया जाता है कि ये जो द्युतिवर्मन थे ये सन थे अग्निवर्मन के, ग्रैंड सन थे यानी कि पोते थे वृषावर्मन के, और ग्रेट ग्रैंड सन थे विष्णुवर्मन के, यानी कि ये इनकी लीनिएज थी। तो आप ध्यान रख सकते हैं कि इनकी लीनिएज को जो है क्रोनोलॉजी में लगाने के लिए आ सकता है। द सेकंड चार्टर जो इशू किया गया, फर्स्ट किया गया फिफ्थ रेगनल ईयर पे, सेकंड जो किया गया वो किया गया ट्वेंटी एट्थ रेगनल ईयर पे ऑफ विष्णुवर्मन टू। जो अब विष्णुवर्मन टू जो थे वो कौन थे, ये बेटे थे द्युतिवर्मन के और ग्रैंड सन थे अग्निवर्मन के। अगर आप सीक्वेंस देखेंगे क्रोनोलॉजी में लगाएंगे तो आप समझ जाएंगे। जो ऑर्डर ऑफ सक्सेशन रहा वो क्या रहा, देखो सबसे पहले विष्णुवर्मन वन रहे, फिर वृषावर्मन रहे, फिर अग्निवर्मन, उनके बेटे द्युतिवर्मन, उनके बेटे विष्णुवर्मन टू। फिर जो ब्रह्मपुरा किंगडम था came into existence in the sixth century. Brahmapura kingdom जो है एग्जिस्टेंस में आया सिक्स सेंचुरी में, यानी कि जब ये ख़त्म हो गया, जब कुनिंद किंगडम ख़त्म हो गया सिक्स सेंचुरीज़ के आसपास, तब ब्रह्मपुरा किंगडम निकल के आया। As is corroborated by Taleshwar copper plate inscription of king Dyutivarman. तो तालेश्वर में जो कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन मिलता है वो किंग द्युतिवर्मन का मिलता है, in which the name, sorry मैं उसको निकाल के लाता हूँ, यस यहाँ पे थे हम, कहाँ थे, हम्म, यहाँ पे थे कि in which the name of Brahmapura is clearly mention, जिसमें जो नेम है ब्रह्मपुरा का वो क्लियरली मेंशन था। नेक्स्ट आता है कि किंग कल्याण वर्मन जो थे इन्होंने इस्टेब्लिश किया एक small principality in the Bhagirathi valley near Devprayag. तो देवप्रयाग के बाद के पास भागीरथी वैली में उन्होंने अपनी एक स्मॉल प्रिंसिपैलिटी का मतलब हो गया अपना छोटा सा किंगडम उन्होंने बनाया किंग कल्याण वर्मन ने। नेक्स्ट आता है आफ्टर डिफीटिंग द कुशानाज, एक युधेयास थे, यानी ये भी एक डायनेस्टी थी, उन्होंने एक्सटेंड किया अपना territory and also brought the foothills of Kumaon under them. और ऊपर का रीजन तो, पहाड़ों का रीजन तो सारा उनके अंडर था ही, साथ ही साथ जो कुमाऊँ के फुटहिल्स थे उनका रीजन भी इनके अंडर आ गया। कत्यूर वैली जो थी कुमाऊँ की वो रूल किया करते थे कौन, कुनिंदास उसको रूल किया करते थे। Between the kingdoms of Govisan, Govisan वही काशीपुर है, and Katyur valley there was a kingdom of Brahmapura. तो गोविसान काशीपुर साउथ में था मान के चलिए, कत्यूर वैली नॉर्थ में थी, और उन दोनों के बीच का जो रीजन था वो सारा ब्रह्मपुरा किंगडम हुआ करता था। ह्यून सांग ने गोविसान को किस तरह से कहा है, उन्होंने कहा है इसको क्यू प्यू श्वांग। ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है। हरिद्वार को भी वो कुछ बोलते थे, मोयूलो ऐसे कुछ करके बोलते थे, है ना, और वो भी एक बार सवाल पूछा जा चुका है, तो वो भी आप देख लेना। और गोविसान यानी कि जो काशीपुर था, पुराना नाम गोविसान था, तो ह्यून सांग ने इसको कैसे डिस्क्राइब किया है, क्यू प्यू श्वांग के नाम से। Govisan identified with the old fort, Govisan में एक फोर्ट था near the village of Uljhain, east of modern Kashipur in the Nainital district, ठीक है, ये तो आप देख लेना आप।
The place known as Kashipur was founded by Kashinath Adhikari. ये इंपॉर्टेंट बात है कि काशीपुर जो इस्टेब्लिश किया वो किसने किया? काशीनाथ अधिकारी ने किया, जो कि गवर्नर थे चंद रूलर्स में, चंद डायनेस्टी ये अभी सब आएंगी डायनेस्टीज़, आगे हम पढ़ेंगे जैसे जैसे किताब आगे बढ़ेगी। ये एक होड़ थी, यानी कि जहाँ पे कलेक्शन था 164 कॉपर कॉइन्स का, discovered from Jaunsar Bawar region 1936 में, which belong to later period of Yodhiya dynasty. तो जो योधिया डायनेस्टी थी उसके एक सौ चौंसठ कॉपर के कॉइन मिले भी हैं। डिस्कवरी जो हुई है योधिया कॉइन्स की वो लैंसडाउन से हुई है, पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, लैंसडाउन इन पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट। देखिए मैंने आपके लिए थोड़ा सा शॉर्ट कर दिया, डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन लिख दी है। बुक में अगर आप पढ़ेंगे, बुक में काफ़ी डिटेल्ड में लिखा हुआ है, तो अब लिखा हुआ इतना सही है जो काम का है, लेकिन काफ़ी चीज़ें लिख रखी हैं तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, ना वो काम की है, ना उससे कुछ सवाल बन सकते, इसलिए मैंने इनको शॉर्ट कर करके लिख दिया जिससे कि आपका कम समय लगे इसको पढ़ने में। जो उन्होंने कॉइन्स बनाए उसमें दो साइड होती है। देखिए कॉइन्स में एक रिवर्स होती है, एक ऑफवर्स होती है। रिवर्स मतलब पलटने वाली आगे पीछे जो साइड्स होती हैं उनको आप ऑफवर्स और रिवर्स कहते हैं इंग्लिश में। तो एक साइड पे छः हेडेड कार्तिकेय बने हुए थे विद अ स्पीयर। कार्तिकेय कौन है? लॉर्ड कार्तिकेय जो है भगवान शिव के बड़े बेटे हैं। और दूसरी साइड पे कार्तिकेय बने हुए हैं शिव की, शिव जी के साथ होल्डिंग अ ट्राइडेंट, यानी उन्होंने त्रिशूल हाथ में पकड़ा हुआ है। तो एक साइड पे कार्तिकेय बने हुए हैं जो कि सिर छः सिर हैं जिनके, और दूसरी साइड पे कार्तिकेय हैं शिव के साथ और जिनके हाथ में ट्राइडेंट है, यानी कि त्रिशूल है उनके पास। नेक्स्ट आता है फिर कत्यूरी डायनेस्टी। तो कत्यूरी डायनेस्टी की बात करें, यानी कि हमने पौरव वर्मन डायनेस्टी पढ़ ली, कत्यूरी डायनेस्टी देखें तो Katyuri empire extended from the area bordering Tibet in the north. ऊपर नॉर्थ में तिब्बत से टच करता है और नीचे uttarakhand के फुटहिल्स तक जाता है, और सतलुज नदी वेस्ट में है और गंडकी रिवर ईस्ट में है। तो ये इसका पूरा वास्ट एक्सपांस है कत्यूरी डायनेस्टी का, बहुत ही फेमस डायनेस्टी रही है uttarakhand की। कत्यूरी रिकॉर्ड्स में छः इंस्क्रिप्शन हैं, यानी कत्यूरी के जो रिकॉर्ड्स मिलते हैं छः इंस्क्रिप्शन से मिलते हैं। पांच जिसमें से कि ग्रांट्स जो हैं वो कॉपर पे लिखी गई है, एक पत्थर पे लिखी गई है। जो पांच कॉपर पे लिखी गई हैं उनमें से जो चार हैं वो बद्रीनाथ केदार टेम्पल जो है बद्रीनाथ का, वहाँ पे बद्रीनाथ के मंदिर में पाँच में से चार कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन उनके कब्जे में है, उनके पास है, मतलब कब्जे का मतलब है कि उनके पास है, उनके अंडर है। ये कौन कौन सी हैं देखो ज़रा ध्यान दें, तो ये हैं, एक तो है Pandukeshwar copper plate inscription of Lalita Surdev, ये दो हैं नंबर में, ये दो हैं। फिर एक पांडुकेश्वर कॉपर प्लेट ग्रांट है पद्म, पद्माता की, ये तीन हो गई, यानी कि पांडुकेश्वर कॉपर प्लेट हो गई सुभिक्षा राजा देव की, चार हो गई। बालेश्वर कॉपर प्लेट ग्रांट हो गई देसाता की, ये पाँच हो गई। और छठवीं जो है ऑन स्टोन ऑफ भूदेव, ये भूदेव की है in the temple of Lord Vyageshwara of Walkeshwar. तो यहाँ पे लॉर्ड व्यागेश्वर का एक मंदिर है, तो वहाँ पे ये छठवीं इंस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलेगी जो कि पत्थर पे है, पांच कॉपर प्लेट पे थी। Katyuri was the first dynasty which establish their power firmly and ruled both Kumaon and Garhwal. Kumaon और गढ़वाल पे दोनों पे रूल करने वाली अगर देखा जाए uttarakhand की पहली डायनेस्टी जो थी वो कत्यूरी डायनेस्टी थी।
कत्यूरी राजा जो थे uttarakhand के, श्री बासदेव गिरिराज चक्र चूड़ामणि, जो कत्यूरी राजा थे uttarakhand के वो कौन थे? बासदेव गिरिराज चक्र चूड़ामणि, ये राजा थे। ओरिजिन ऑफ देयर राज, उनका राज का ओरिजिन कहाँ हुआ? जोशीमठ, जो कि बद्रीनाथ के पास है। And a subsequent migration to Katyur valley in Kumaon, धीरे धीरे वो कत्यूर वैली की तरफ कुमाऊँ में जाने लगे, जबकि उनका जो ओरिजिन था या जो उनके रूल की स्टार्टिंग हुई थी वो जोशीमठ से हुई थी, बद्रीनाथ के पास से। Katyuris were descendants of the Khasas, तो खासास जो ट्राइब थी, कत्यूरीज जो थे उनके डिसेंडेंट्स थे। तो वो कत्यूरी किंग्स हैं, तो वो क्रोनोलॉजी में जो इंपॉर्टेंट किंग्स हैं उनके बारे में बता रखा है, उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन भी गिवन है कि क्या-क्या, अ, किस किस किंग ने, जो इंपॉर्टेंट किंग्स हैं उन्होंने क्या-क्या किया। देखिए सबसे पहले आते हैं बसंतना। तो जो ये बसंतना थे, ये इनको माना जाता है कि ये फाउंडर हैं कत्यूरी डायनेस्टी के, है ना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है सीधा सीधा कत्यूरी डायनेस्टी के कौन फाउंडर थे, तो बसंतना जो थे एक फाउंडर थे कत्यूरी डायनेस्टी के। ये अपने आप में एक पायस रूलर थे और फॉलोअर थे शैविज्म के, यानी शिव जी को फॉलो करते थे और एक बहुत ही पवित्र यानी पायस रूलर थे। लिबरल एटीट्यूड, यानी कि बहुत ही लिबरल एटीट्यूड था, यानी कि दूसरे धर्मों को या दूसरे लोगों की बातों को भी ये एक्सेप्ट करते थे, सुनते थे। और डोनेट की इन्होंने कुछ land to followers of Vaishnavism. ये खुद शैविज़म के फॉलोअर थे, लेकिन जो वैष्णविज़म यानी जो श्री विष्णु को पूजते थे तो उनके लिए इन्होंने कुछ ज़मीन वगैरह जो है वो दान भी की थी। इन्होंने रिवाइव किया grant given by his father to the Vyageshwar temple. तो जो व्यागेश्वर टेम्पल को ग्रांट इनके फादर ने दी थी उसको उन्होंने दोबारा से रिवाइव किया और दोबारा इसको देना शुरू करा। इनके बाद जो आते हैं यानी बसंतना के बाद जो रूलर आते हैं वो आते हैं निम्बर्ता देव। तो अब जो ये निम्बर्ता देव हैं ये पहले किंग थे जिन्होंने अटेन किया sufficient power and the names of his coins are refer to in the Pandeshwar copper plate inscriptions. तो काफ़ी अच्छी खासी पावर जिनके पास थी वो बसंतना ना होकर निम्बर्ता देव थे, और इनका नाम जो है ये पांडुश्वर कॉपर प्लेट जो इंस्क्रिप्शंस हैं उसमें भी देखने को मिलता है। ई टी एटकिंसन यानी कि जो ब्रिटिशर्स थे जिन्होंने यहाँ पे रूल किया, जब ब्रिटिशर्स आ गए तो उन्होंने अपने अपने उन्होंने भी अपनी जब रिसर्च की हिस्ट्री में लेके, हिस्ट्री को लेके, तो उन्होंने भी कुछ अपने व्यूज़ दिए। तो उन्होंने इनको डिस्क्राइब किया है कि एक वॉलियंट वॉरियर थे, यानी कि वैलियंट वॉरियर का मतलब कि बहुत ही, अ, साहसी योद्धा थे, who defeated his enemies as the rising sun dispels the mist. तो जिस तरह से जैसे जैसे सूरज उगता है तो जो ओस की बूंदें हैं वो सब ख़त्म हो जाने लगती हैं, इसी प्रकार से इन्होंने भी ये ऐसे वॉरियर थे जो अपने सभी दुश्मनों को हराते हैं। He was the first Katyuri king who initiated temple architecture. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कत्यूरीज में कब मंदिर बनने शुरू हुए, वो कौन रूलर थे, तो वो निम्बर्ता देव थे जिन्होंने कत्यूरीज में मंदिर बनाने की प्रथा स्टार्ट की।
विमान जो टॉलेस्ट स्ट्रक्चर होता है over the sanctum sanctorum in the famous Jageshwar group of temples were constructed. देखिए अगर आप इस तरह से आप देखें, मान लेते हैं ये मंदिर है और ये मंदिर के अंदर ये गर्भगृह है, है ना, यहाँ पे जो मेन मूर्ति रखी है, तो इसके ऊपर है ना, इसके ऊपर अगर आप थ्री डी में देखेंगे, इसके ऊपर जो है वो एक विमान बना देते थे, यानी कि एक बहुत ही ऊंची चोटी बना देते थे। तो वो जो विमान बनाने का सिस्टम शुरू हुआ, वैसे जो ये विमान का कल्चर है ये जो दक्षिण में साउथ इंडिया में जो मंदिर बनते हैं जिनको द्रविड़ा स्टाइल ऑफ टेम्पल्स कहा जाता है, उसमें उसमें खास कर ये बनते थे। तो ये इन्होंने भी यहाँ पे इसको बनाए हैं। जो जागेश्वर, अगर आप जागेश्वर टेम्पल्स में जाएंगे जो कि अल्मोड़ा में सिचुएटेड हैं, वहाँ पे अगर आप जाके देखेंगे तो विमान जो है टॉलेस्ट स्ट्रक्चर हैं जो सेंक्टम सेंक्टोरम। सेंक्टम सेंक्टोरम का मतलब होता है एक ऐसी पवित्र जगह, या इसको गर्भगृह हिंदी में कह देते हैं, और वो ये बहुत पवित्र जगह होती है जहाँ मेन भगवान की जो मूर्ति है या जो भी है वो वहाँ पे विराजमान होते हैं सेंक्टम सेंक्टोरम में। उसके बाद क्या कह रहा है कि his dedication to Lord Shiva is such that he selected Jageshwar as the most sacred site of Kumaon for the shrine. तो लॉर्ड शिवा के लिए डेडिकेशन इनका इतना ज़्यादा था निम्बर्ता देव का कि इन्होंने इसको ही, जागेश्वर धाम को ही या जागेश्वर जगह को ही अपने लिए चुना कि वहाँ पे भी मंदिर बनवाएंगे। तो आज आप जाएंगे वहाँ पे अगर, तो बहुत ही सुंदर बना हुआ है मंदिर वो, और बहुत सारे डेढ़ सौ से भी ज़्यादा या सौ, एक सौ पच्चीस से भी ज़्यादा छोटे छोटे मंदिर हैं वहाँ पे, और बहुत ही पुराने, करीब करीब हज़ार डेढ़ हज़ार साल पुराने मंदिर वो वहाँ पे बने हुए हैं। नेक्स्ट जो आते हैं वो आते हैं ईस्टगन। तो ईस्टगन जो है उन्होंने अपने फादर को सक्सीड करा अठारह आठ सौ दस एडी में। ये सक्सेसफुल रहे in unifying the whole of Kumaon Garhwal region and crushed all his adversaries. उन्होंने अपने सारे दुश्मनों को दबा दिया और इन्होंने कुमाऊँ को और गढ़वाल को जो है ईस्ट गन ने क्या कर दिया, यूनिफाई कर दिया। ये भी लॉर्ड शिवा के ग्रेट डिवोटी थे। He constructed temples like Jageshwar of Navdurga, है ना, महिष महिषामर्दिनी, लाकुलीसा और नटराज, इन सब के जो मंदिर बनवाने का काम किया वो ईस्ट गन ने काम किया। उसके बाद आते हैं ललिता सुरदेव। तो ललिता सुरदेव जो थे ये कॉन्फ्लिक्ट में आए with the powerful Pal king Devpal. Devpal के साथ इन्होंने लड़ाई की और जो देवपाल के फादर थे Dharmpal also invaded Kumaon but was not successful. तो देवपाल के फादर धर्मपाल ने भी इन्वेड किया कुमाऊँ को, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हुए। तो चलिए ठीक है, अभी आज यहीं तक रहने देते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम कंटिन्यू करेंगे इसके आगे। तो अब कंटिन्यू ये क्लासेस कंटिन्यू होने वाली हैं, तो आप अपना रेगुलर स्ट्रीम बना के रखिएगा। रेगुलर इनके अपडेट्स पाने के लिए टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, जिससे कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और अगर कुछ भी प्रॉब्लम है या कुछ भी आपसे आपको मुझे बात करनी है तो आप सीधे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मेरा नंबर है seven double six five eight zero double four two one. आप इस पर जो है कॉल कर सकते हैं। कॉल मत कीजिएगा, व्हाट्सएप कर दीजिएगा, उसमें ज़्यादा ईजीली मैं आपको जवाब दे पाऊँगा। ठीक है, सो आप इनको बनाते रहिए, नोट्स बनाते रहिए, देखते रहिए। So thank you and bye bye.